Hello students, this is Meenakshi Ashodia, Assistant Teacher of Commerce from Government Girls Inter College, Hoshiarpur, Sector 51 Noida. Tenth class का टॉपिक लिया है थोक व्यापारी यानी कि होलसेलर, जिसमें हम पढ़ेंगे meaning, definitions, characteristics, functions, services, elements, arguments in favour of termination of wholesalers, arguments in opposition of termination of wholesalers. तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। थोक व्यापारी का अर्थ एवं परिभाषा। थोक व्यापार का आशय ऐसे व्यापार से है जिसमें व्यापारी उत्पादकों अथवा निर्माताओं से भारी मात्रा में माल खरीदकर आवश्यकता के अनुसार थोड़ी-थोड़ी मात्रा में फुटकर व्यापारियों को बेचते हैं। मीन्स जो थोक व्यापार में क्या होता है, जो बिजनेसमैन होता है, जो व्यापारी होता है, वो प्रोड्यूसर से यानी कि जो माल बनाता है, जो निर्माण करता है, उससे बड़ी मात्रा में माल खरीदता है, यानी कि ज़्यादा माल खरीदता है और उसकी नीड के अकॉर्डिंग थोड़ा-थोड़ा करके फुटकर व्यापारी यानी कि जो छोटे-छोटे शॉपकीपर्स होते हैं उनको बेचता है। थोक व्यापारी वह होता है जो वस्तुओं को उत्पादकों या निर्माताओं से बड़ी मात्रा में खरीदता है, यानी कि जो वो बड़ी क्वांटिटी में माल को खरीदेगा और जो फुटकर व्यापारी होते हैं उनकी इसकी नीड के अकॉर्डिंग थोड़ा-थोड़ा करके उनको बेचता है। यहाँ एक परिभाषा भी दी गई हुई है मैसन और रथ के अनुसार। ऐसा कोई व्यक्ति या फर्म जो वस्तुओं को खरीदकर या तो फुटकर विक्रेताओं को, वो चीज़ों को खरीद के या तो फुटकर विक्रेताओं को देगा जो उपभोक्ता को पुनः बेच देते हैं, यानी कि वो फिर जो प्रोड्यूसर्स होते हैं उनको दोबारा बेच देते हैं, या फिर फर्मों को बेच देगा, या फिर जो बड़ी-बड़ी फर्में होती हैं उनको बेच देगा। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा करेक्टरिस्टिक्स, विशेषताएँ। पहली विशेषता है माल का बड़ी मात्रा में क्रय। थोक व्यापारी क्या करते हैं, जो माल को खरीदते हैं बड़ी मात्रा में खरीदते हैं, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा माल खरीदते हैं। दूसरी विशेषता है फुटकर व्यापारियों को माल का विक्रय, कि जो फुटकर व्यापारी होते हैं वो माल को बेचते हैं उनकी आवश्यकता के अनुसार। तीसरा है नमूने द्वारा विक्रय, कि वो पहले क्या करते हैं, एडवर्टाइज करते हैं अपने माल की, विज्ञापन करते हैं, पहले सैंपल दिखाते हैं, यानी कि जो बाकी का माल सारा गोडाउन में रहता है वो सिर्फ एक सैंपल के तौर पर अपने शॉप में रखते हैं, क्योंकि जो फुटकर विक्रेता जब सामान खरीदने आता है तो पहले वो क्या करते हैं, उसको सैंपल दिखाते हैं और फिर जो सैंपल वो पसंद करता है उसी का माल उनको फिर बेचा जाता है।
नेक्स्ट आता है मूल्य परिवर्तन। सोसाइटी में या इकोनॉमिक में जैसे जैसे प्राइस में चेंजेस आते हैं, प्राइस बढ़ना या प्राइस घटना, उसी के अकॉर्डिंग थोक व्यापारी अपने मूल्य में या प्राइस में चेंजेस करता रहता है। लास्ट है अत्यधिक पूंजी। जो थोक व्यापारी होता है उसके पास इतनी पूंजी या कैपिटल होनी चाहिए ताकि वो अगर कोई फुटकर विक्रेता, जो फुटकर व्यापारी होता है, अगर वो उधार लेना चाहे तो उसको उधार माल बेच सके। ये थी हमारी विशेषताएं। नेक्स्ट है इसका थोक व्यापारी के कार्य, कि इनके क्या क्या फंक्शन। पहला है माल का एकत्रीकरण। वो क्या करते हैं, माल को इकट्ठा करके रख लेते हैं, उसका स्टॉक अपने पास रख लेते हैं। दूसरा है वस्तुओं का वितरण, कि वो वस्तुओं को quality wise, price wise divide कर देते हैं कि इस प्राइस की ये यहाँ है, इस प्राइस की यहाँ है, ये इस ब्रांड का है, ये इस ब्रांड का है, तो उनको डिवाइड करके रख देते हैं। तीसरा है वस्तु का स्टॉक रखना। हर तरह की वस्तु का वो अपने पास स्टॉक रखते हैं कि फुटकर विक्रेता को जो जिस तरह का भी चाहिए वो उसको अवेलेबल करा सके। फोर्थ है बाजार की सूचना। पूरे मार्केट में कहाँ पर क्या रेट है, किस क्वालिटी का है, किसकी ज़्यादा नीड है, उसकी इंफॉर्मेशन थोक व्यापारी को होनी चाहिए। परिवहन की व्यवस्था। थोक व्यापारी के पास अपने ट्रांसपोर्ट होना ज़रूरी है। क्यों? ताकि अगर कोई भी फुटकर विक्रेता लाने में सक्षम नहीं है या वो नहीं आ पाया है ले जा लाने, तो आप उसको अपने ट्रांसपोर्ट के ज़रिए माल को पहुंचा सको, जैसे ट्रक से, टेम्पो से, ऑटो से, किसी भी चीज़ से। इसलिए इससे क्या होगा कि आपका जो माल है और ज़्यादा इम्प्रेशन बढ़ेगा और जो फुटकर विक्रेता है उसकी भी हेल्प हो जाएगी। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा थोक व्यापारी की सेवाएं। इसकी तीन सेवाएं हैं। पहली है उत्पादक एवं निर्माताओं के प्रति, यानी कि जो माल का निर्माण करते हैं, माल को बनाते हैं, उनके लिए क्या सेवाएं हैं। दूसरा है फुटकर व्यापारी के प्रति, जो फुटकर व्यापारी हैं उनके लिए क्या सेवाएं हैं। तीसरा है समाज के प्रति, जो सोसाइटी में जो कस्टमर है उनके लिए क्या सेवाएं हैं। तो पहला पढ़ते हैं हम अधिक उत्पादक एवं निर्माताओं के प्रति सेवाएं। अधिक मात्रा में माल का आदेश देना। जो थोक व्यापारी होता है वो निर्माता को या फिर जो माल बनाता है उसको अधिक मात्रा में माल का आदेश देता है, यानी कि ऑर्डर देता है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा माल वो खरीद सके। दूसरा है विज्ञापन की सुविधा। वो क्या करता है, निर्माता के लिए उसके माल को एडवर्टाइज करता है ताकि जो इंफॉर्मेशन है वो कस्टमर तक पहुंच सके। मध्यस्थ का कार्य है, जो थोक व्यापारी होता है मीडिएटर का काम करता है। मीडिएटर का मीन्स निर्माताओं से, उत्पादकों से माल खरीदता है और फुटकर व्यापारी को बेचता है, यानी कि इन दोनों के बीच का काम थोक व्यापारी करता है।
दूसरा है हमारा फुटकर व्यापारी के प्रति सेवाएँ। माल के चुनाव में सुविधा। वो क्या सुविधा देते हैं कि फुटकर व्यापारी को इतनी फैसिलिटी दी जाती है कि वो माल का चुनाव कर सके अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग कि हाँ जिसमें उसको ज़्यादा, उसको ग्राहक की रुचि का पता होता है, उसका इंटरेस्ट का पता होता है कि हाँ किस कस्टमर को किस तरह का सामान पसंद आएगा, तो वो चूज़ कर सकता है, उसके पास ऑप्शंस होते हैं। वस्तु का पूर्ण ज्ञान होना, जिस भी वस्तु को वो खरीदने आया है या थोक व्यापारी के पास जो भी वस्तु है उसे उसकी पूरी नॉलेज होनी चाहिए, ताकि आने वाले फ्यूचर में भी उसके बारे में वो पता कर सके और प्रेजेंट में भी उसकी पूरी नॉलेज का वो यूज़ कर सके। लास्ट है इसमें वस्तुओं का विक्रय योग्य बनाना। वो जब खरीद के लाता है निर्माताओं से तो उसको और अच्छे से बिक्री योग्य बनाने, बेचने योग्य बनाने, उसको उसकी पैकिंग वगैरह में बहुत अच्छे से उसको बेचने लायक बना देता है, ताकि उसकी बिक्री अच्छे से हो और कस्टमर उससे और ज़्यादा इफ़ेक्टिव हो। लास्ट आता है समाज के प्रति सेवाएँ। समाज के लिए क्या क्या सेवाएँ हैं? मूल्यों में कमी, कि जब अपनी बिक्री बढ़ाने के लिए वो कभी-कभी अपने प्राइस में कमी कर देता है ताकि ग्राहक ज़्यादा से ज़्यादा आए और फुटकर व्यापारी को भी ज़्यादा से ज़्यादा सामान ले। निरंतर माल की पूर्ति, उसके पास उतना स्टॉक होना चाहिए कि किसी भी समय अगर फुटकर व्यापारी आदेश देता है या माल माँगता है कि वो उनकी मांग को पूरा कर सके। वस्तु के चुनाव की सुविधा, वो वस्तु के चुनाव की सुविधा भी देता है, देने, देता है कि किस तरह की, किस क्वालिटी का, किस मॉडल का उसे वो सामान चाहिए, वो उसको चुनने में पूरी पूरी हेल्प करता है। तो स्टूडेंट्स, ये थी हमारी थोक व्यापारी की सेवाएँ। नेक्स्ट टॉपिक है थोक व्यापारी की सफलता के लिए आवश्यक तत्व, कि अगर थोक व्यापारी को सफलता चाहिए तो उसके लिए उसे क्या-क्या तत्व चाहिए, क्या-क्या एलिमेंट्स होते हैं। पहला है पर्याप्त पूंजी। उसके पास इतनी कैपिटल या इतनी पूंजी होनी चाहिए कि वो अपना माल गोडाउन में भर के रख सके, और इतनी कैपिटल होनी चाहिए कि अगर फुटकर विक्रेता कभी उधार माल खरीदने आता भी है तो वो उसको उधार माल बेच सके। वस्तु का पूर्ण ज्ञान, उसे जिस वस्तु का वो व्यापार कर रहा है उसकी पूरी नॉलेज होनी चाहिए। नेक्स्ट है आधुनिक गोदाम। उसके पास अपना एक गोदाम होना चाहिए जिसमें कि वो अपने सारा स्टॉक संभाल कर रख सके और ज़रूरत पड़ने पर वहाँ से निकाल सके। पर्याप्त स्टॉक, इतना स्टॉक होना चाहिए कि फुटकर व्यापारी जितना भी माल मांगे वो उसकी पूर्ति कर सके।
लास्ट आता है यातायात के साधन। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यातायात की फैसिलिटी भी थोक व्यापारी के पास होनी चाहिए। क्यों? अगर फुटकर विक्रेता नहीं आ पाता है सामान लेने और उसको ज़रूरत है तो आप उसकी हेल्प के लिए अपने ट्रांसपोर्ट का यूज़ कर सकते हैं। इससे क्या होगा, फुटकर विक्रेता और आपके संबंध और अच्छे होंगे और आप उसकी हेल्प भी कर पाएँगे। सेकंड नेक्स्ट आपका टॉपिक है थोक व्यापारियों की समाप्ति के पक्ष में तर्क। कि आ, कुछ चाहते हैं कि थोक व्यापारी की समाप्ति हो जाए, तो इसके जो लोग इसके फेवर में हैं, कुछ पॉइंट्स इधर हैं। वस्तु के मूल्य में वृद्धि। कुछ लोगों का मानना है कि थोक व्यापारियों की वजह से ही जो वस्तु है उसके प्राइस में बढ़ावा आता है, यानी कि जो वस्तु के प्राइस है वो किसकी वजह से बढ़ते हैं? थोक व्यापारियों की वजह से, क्योंकि ये इसी से अपना लाभ या प्रॉफिट कमाते हैं। अत्यधिक लाभ कमाने की प्रवृत्ति, उनका मानना है कि थोक व्यापारी जो होते हैं वो सिर्फ उन्हीं लोगों से माल खरीदते हैं जिनसे उन्हें अपना प्रॉफिट दिखाई देता है। उनका मानना है कि वो सिर्फ अपना प्रॉफिट देखते हैं, माल की क्वालिटी पर ध्यान नहीं देते। लास्ट है नवीन वस्तु के उत्पादन में अरुचि। आलोचकों का मानना होता है कि जो थोक व्यापारी होते हैं वो सिर्फ फेमस चीज़ों पर ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाते हैं, जो नई चीज़ें आ रही हैं, नए नया ट्रेंड में आ रहा है, उस पर ध्यान नहीं देते। उनका मानना है कि नई नई चीज़ों पर ध्यान नहीं देते हैं और जो पहले से चली आ रही है, जो फेमस चीज़ होती है, ब्रांड पर ज़्यादा ध्यान देते हैं। तो ये थी इसकी समाप्ति के पक्ष में तर्क। अब हम पढ़ेंगे लास्ट टॉपिक, थोक व्यापारियों की समाप्ति के विपक्ष में, यानी कि कुछ लोग चाहते हैं कि इनकी समाप्ति ना हो। पहला पॉइंट है बेरोजगारी में वृद्धि। थोक व्यापारियों के समर्थकों का कथन है कि थोक व्यापार की समाप्ति असंख्य लोग बेरोजगार हो जाएँगे। कि अगर थोक, कुछ का मानना है कि अगर थोक व्यापारी खत्म हो जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं, तो इससे बहुत से लोग बेरोजगार हो जाएँगे, उनकी रोजी रोटी छिन जाएगी। कैसे? जैसे मुनीम होते हैं या उनके कर्मचारी होते हैं, उन जो उनके हेल्पर्स होते हैं, उनकी नौकरी चली जाएगी। नेक्स्ट पॉइंट है निर्माता के कार्य में वृद्धि। जो निर्माता यानी कि जो माल बनाता है उनके काम में वृद्धि हो जाएगी, यानी कि उनका काम बढ़ जाएगा। फिर वो क्या करेंगे, माल भी बनाएँगे, मार्केट की भी खोज करेंगे कि किसको चाहिए किसको नहीं चाहिए, मार्केट में क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, किसका कैसा इंटरेस्ट है, किसको किस तरह की चीज़ चाहिए। कस्टमर से संपर्क भी बनाएँगे, एडवर्टाइजमेंट भी खुद ही करेंगे, माल का स्टॉक भी खुद ही तैयार करेंगे, सारा काम निर्माता के ऊपर आ जाएगा। लास्ट पॉइंट है साख सुविधाएँ। समर्थकों का मानना है कि थोक व्यापारी फुटकर व्यापारी को माल उधार दे देते हैं।
जो थोक व्यापारी होते हैं, उनकी ज़रूरत के अनुसार फुटकर व्यापारी को माल उधार भी दे देते हैं और ये सुविधा जो निर्माता होता है वो नहीं दे सकता। तो ये था थोक व्यापारी की समाप्ति के विपक्ष में तर्क। हमारा चैप्टर फिनिश होता है। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। Thank you so much.